ना थके कभी पैर, ना हिम्मत कभी हारी है, जज्बा है परिवर्तन का ज़िंदगी में, इसलिए सफ़र अभी जारी है। जय हिंद, वंदे मातरम। 20 जनवरी के Current Affairs की इस वीडियो में आपका स्वागत है। और पंकज यादव ने ये कमेंट किया हुआ है, आप भी अपने कोटेशन को कमेंट कर सकते हैं। ना थके कभी पैर, ना कभी हिम्मत हारी है। तो सफ़र ये जो जारी है ना, इसको आप जारी रखना है आपको, और आपके पैर कभी नहीं थकने चाहिए। आप स्टूडेंट हो, यूथ हो, और कोई भी यूथ युवा ये नहीं कह सकता कि यार आज तो थक गया हूँ, आज तो मन नहीं कर रहा है पढ़ाई करने का, ठीक है। और कभी भी हिम्मत नहीं हारना है, आप बिल्कुल पढ़ाई करते रहिए और सिर्फ पढ़ाई करते रहिए, और साथ ही साथ अपने आप को मेंटली और फिज़िकली फिट रखिए। देखिए आपको बहुत कुछ अचीव हो सकता है। पढ़ाई एक ऐसा हथियार है ना जिसकी बदौलत आप कुछ भी कर सकते हैं दुनिया में। अभी पढ़ने का वक्त है, आप जितना ज्ञान हो सकता है उसको अर्जित कर लीजिए, ठीक है। Current Affairs का ये सेशन है और Current Affairs आपको वर्तमान से रूबरू कराता है, आपको अपडेट कराता है कि देश और दुनिया में क्या हो रहा है। और इसको आप याद करते हैं, इसको पढ़ते हैं रोज़ सुबह यहाँ पर, तो आपको ये एग्ज़ाम में भी लाभ देता है, एग्ज़ाम में भी यहीं से क्वेश्चन आते हैं। आइए देखते हैं, लिखा हुआ है कि हाल ही में किस देश ने संयुक्त अरब अमीरात एवं बहरीन को प्रमुख रणनीतिक साझेदारी करार दिया है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अमेरिका। अब देखिए अमेरिका ने इ-, अ, यहाँ व्हाइट हाउस से ये फैसला आया हुआ है, वो भी इस समय आया है जब यह घोषणा आपको बता दें कि ऐसे समय में हुआ है जब देश के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, यानी अमेरिका देश के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन के बीच सत्ता हस्तांतरण की प्रक्रिया चल रही है, उस दौरान इस प्रकार का फैसला लिया गया। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत और किस देश ने हाल ही में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी आईटीसी के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? सी जापान। देखिए जापान और भारत को एक समझौते पर हस्ताक्षर ये दोनों साथ में किए हैं, और चूँकि भारत का जो है दूरसंचार और विभाग और जापान का संचार मंत्रालय, ये फाइव जी, फाइव जी से जुड़ी प्रौद्योगिकी और दूरसंचार सुरक्षा आदि चीज़ों के बारे में ये सहयोग करेंगे और आपसी यहाँ पर संयोग, सहयोग करेंगे। देखिए, अ, एक चीज़ तो मैं कहना चाहूँगा, जो भारत का दूरसंचार मंत्रालय है, खास करके अगर नेटवर्क के क्षेत्र में बात करें, जैसे कि आपको पता है ना बी एस एन एल के बारे में, ये मैं पर्सनली बोल रहा हूँ, ठीक ना। बी एस एन एल आप देख सकते हैं कि बी एस एन एल का कितना सिस्टम गड़बड़ रहता है, है ना। अगर बी एस एन एल एक्टिव रहता तो जो बाकी के जो कंपनी है, जैसे कि अदर कंपनी एयरटेल, जियो, ये सब जो हैं, तो ये इतना महंगा अपना नेट नहीं कर पाती अगर ये एक्टिव रहता तो। बी एस एन एल का पहले तो लोग बोलते थे ना कि भाई साहब नहीं लगेगा, है ना।
लेकिन इसका जो फुल फॉर्म होता है भारत संचार निगम लिमिटेड होता है, ये याद रखिएगा। तो कुछ ऐसा सिस्टम है बीएसएनएल का। खैर आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फ्रांस के तेल ऊर्जा समूह टोटल ने अडानी एनर्जी में निम्न में से कितने प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने हेतु 2.5 अरब डॉलर का समझौता किया है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 20 प्रतिशत। ठीक है, 20 प्रतिशत का यहाँ पर समझौता किया है। आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला। भारत ने हाल ही में ईरान के चाबहार बंदरगाह को कितने हार्बर क्रेन की आपूर्ति की है? तो यहाँ पर डी हो जाएगा दो। देखिए भारत ने हाल ही में कहा है कि उसने दो दशमलव पाँच करोड़ डॉलर से अधिक के एक सौदे में ईरान के चाबहार बंदरगाह को दो मोबाइल हार्बर क्रेन की आपूर्ति की है। सर ये क्या होता है हार्बर क्रेन मोबाइल, इससे क्या लाभ होगा? देखिए इससे क्या होगा कि जो बंदरगाह है वहाँ पर जो बड़ी-बड़ी जहाज़ें होती हैं उस पर माल चढ़ाना उतारना इससे बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कि दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद यानी टीईपीसी ने किसको नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है संदीप अग्रवाल। अब देखिए दिल्ली स्थित पैरामाउंट कम्युनिकेशन के प्रबंधक निदेशक और प्रवर्तक सचिव श्यामल घोष से ये पदभार संभालेंगे कौन? संदीप अग्रवाल। तो आज के लिए इतने Current Affairs के क्वेश्चन, बाकी के क्वेश्चन के लिए मिलेंगे कल की वीडियो में। तब तक के लिए आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करें और आप भी कोई कोटेशन लिखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख डालें। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।